तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल Code Ka Bhooka पे, और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम नैव बार को कैसे यहाँ पर ला सकते हैं, कैसे यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो देखो सबसे पहले समझते हैं हमने अभी क्या किया हुआ है। हमने इस हेडर के अंदर ये सारा कंटेंट प्लेस किया हुआ है, ठीक है। और इस हेडर पर हम यहाँ पे आके देखते हैं हमने पैडिंग लगा रखी है टॉप से और लेफ्ट से, तो उसकी वजह से क्या हुआ, ये वाला जो कंटेंट है ये भी हेडर के अंदर पड़ा हुआ है, तो इस पर भी पैडिंग यहाँ से देख रहे हो तो एक इंप्लीमेंट हो चुकी है और इसलिए ये भी यहाँ से ही दिख रहा है। जबकि हमें क्या करना है, इसको यहाँ पे दिखाना है। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे आसान तरीका, ठीक है, ये जो पैडिंग टॉप और पैडिंग लेफ्ट आपने ली हुई है इसको हम यहाँ से हटाएंगे, ठीक है, इसको यहाँ से हटा देते हैं और देखो सेव करता हूँ मैं तो देखो ये सारा सारा कंटेंट फिर से यहाँ पे आ गया। तो हम क्या करेंगे, ये जो हेडर कंटेंट हमने बना रखा है ना, हमें सिर्फ पैडिंग इतने पे चाहिए। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर चलते हैं डॉट हेडर कंटेंट, ठीक है, और पेस्ट कर देते हैं। तो अब जब आप यहाँ पे आते हो तो पैडिंग देखो यहाँ पर है और वो जो हमने बनाया हुआ है नैव बार वो टॉप पे अभी दिख रहा है। अच्छा, ये ऊपर से एक्स्ट्रा स्पेस क्यों ले रहा है, क्योंकि नैव बार मैंने आपको बताया था एक्स्ट्रा मार्जिन लेके आता है, इस वजह से उसने ऊपर मार्जिन गैप क्रिएट कर दिया। तो अब उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल यहाँ चलते हैं, ठीक है, और यहाँ पर लिख देते हैं मार्जिन टॉप से ज़ीरो कर दो। अब जैसे ही हमने ऐसा करा तो देखो मार्जिन टॉप से ज़ीरो हो चुका है, ऊपर आ गया। अब दूसरी चीज़ हमको क्या करनी है, इस वाले पार्ट को हमें कहाँ दिखाना है, यहाँ पर दिखाना है। तो वो कैसे करेंगे, सिंपल हमें क्या करना है, कोड में चलना है और जो नैव बार लिस्ट है, ठीक है, और उसके जो पेरेंट है वो कौन है, नैव बार। तो ये जो जितनी भी लिस्ट आप देख रहे हो नैव बार के अंदर पड़ी हुई है, यूएल के अंदर, तो हमें उसको ये बोलना है आप text align right कर दो, टेक्स्ट को अलाइन कर दो कहाँ पर, राइट में। तो जैसे ही मैंने राइट लिखा तो टेक्स्ट कहाँ पे अलाइन हो गया, राइट में, तो ये आ चुका है अब टॉप पर, ठीक है। इस तरीके से आप इसको इम्प्लीमेंट कर पाते हो। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस बैकग्राउंड कलर को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, मैंने इसको रिमूव कर दिया। अब देखो ये यहाँ पे कहीं आ गया है, home, about us, product, contact us. तो आज की वीडियो में हमने क्या सीखा, किस तरीके से हम अपने कोड को, जैसे हमें पैडिंग या मार्जिन देना है तो हमेशा कोशिश करनी है उसी एलिमेंट पे देना है जिसकी उसको नीड है, क्योंकि अगर कल को, जैसे मैं हमने पहले ये किया होता, इस पूरे हेडर पर पैडिंग दी हुई थी, जिसकी वजह से जब हम कोई और कंटेंट ऐड कर रहे थे वो भी यहाँ पर आ रहा था, जबकि हमें पैडिंग कहाँ चाहिए थी, बस इस पर। तो हमने अब क्या किया, पैडिंग सिर्फ इस पे लगाई, इस कंटेनर पे, और ये जो home, about us, product us, contact us हमारे थे, इन पर हमने वो पैडिंग नहीं लगने दी, ठीक है, वो अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट ऊपर आया और हमने सिर्फ text align से उसको राइट कर दिया ताकि वो वहाँ पे दिख सके। होप आपको क्लियर हो गया होगा किस तरीके से बेसिक कोड को करना है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस चैनल की लगातार अपडेट्स के लिए घंटा बजा देना।